बोलो बम बम महादेव बम बम। देवी और सज्जनों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूं राहु के 18 महीने के बारे में कि मिथुन राशि वालों के जीवन में ये राहु का जो प्रभाव है 18 महीने में आखिर कैसा रहने वाला है, किस मामले में बढ़िया, किस मामले में खराब राहु फल देने वाला है, इस विषय पर में भी हम लोग बात करेंगे। देवी और सज्जनों, आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि राहु जो है सो 29 नवंबर 2023 से 29/5/2025 के बीच में मीन राशि में रहेंगे, यानी कि 29 नवंबर 2023 को राशि परिवर्तन करके मिथुन राशि वालों के लिए कुंडली के एकादश भाव से कुंडली के दसम भाव की तरफ आ जाएंगे। यहाँ पर में आ जाएंगे, अभी तक यहाँ पर में है। कब से कब तक? तो मार्च 2022 यानी कि 17 मार्च 2022 गुरुवार के दिन पाँच बज के छः मिनट एम से 29 नवंबर 2023 बुधवार के दिन बारह बज के छियालीस मिनट एम तक ये आपके कुंडली के किस भाव में? एकादश भाव में थे मिथुन राशि वाले। अब आ जाएंगे कुंडली के ये दसम भाव में। तो क्या-क्या फल आपको मिलेगा ये तो मैं बताऊंगा ही, लेकिन आपको क्या-क्या फल मिला, यानी कि पहले आपने क्या-क्या फल इसके माध्यम से भुगता है, अच्छा या बुरा, उसके बारे में भी मैं आपको बताऊंगा कि 29/11/2023 से लेकर के 29/5/2025 यानी कि इस 18 महीने में आपको किस किस परेशानी से छुटकारा मिलेगी, इस विषय पर बात करेंगे। लेकिन साथ में सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं कि 17 मार्च 2022 थर्सडे यानी कि गुरुवार के पाँच बज के छः मिनट ए एम से लेकर के 29 नवंबर 2023 बुधवार बारह बज के छियालीस मिनट ए एम तक क्या-क्या फल आपको मिला है और 29 नवंबर तक किस किस मामले में आपको ये राहु जो है मिथुन राशि वाले परेशान कर सकता है। सबसे पहले आप ये जान लें कि मिथुन राशि वालों का नाम कौन से अक्षर से शुरू होता है। देवी और सज्जनों, मिथुन राशि वालों का नाम का, की, कु, घ, अंग, छ, के, को, ह, इस अक्षर से शुरू होता है। जिस किसी भी व्यक्ति के नाम का पहला अक्षर का, की, कु, घ, अंग, छ, के, को, और ह से शुरू होता है, उसकी राशि जो है सो मिथुन है। देवी और सज्जनों, उसकी राशि मिथुन है। मिथुन राशि वालों को कुंडली के एकादश भाव में राहु बैठा हुआ था। 17 मार्च 2022 से लेकर के 29 नवंबर 2023 तक है। आप अनुभव कर रहे होंगे 17 मार्च 2022 से 29 नवंबर 2023 तक कि आपको लाभ मिलने में जो है सो परेशानी का सामना करना पड़ रहा होगा। आपको लाभ इतने आसानी से नहीं मिल पा रहा होगा। आमदनी के वृद्धि में अनेक प्रकार की बाधाओं का मिथुन राशि वाले आपको सामना करना पड़ रहा था। आप किसी भी प्रकार से आमदनी का कोई रास्ता खोलने की कोशिश कर रहे थे, कोई भी बिजनेस शुरू करने की कोशिश कर रहे थे, अथवा आपका कुछ भी बिजनेस शुरू था जहां से आपको उम्मीद थी कि कुछ लाभ हो सकता है, लेकिन उस जगह से आपको लाभ के बदले हानि हो जाती थी। आमदनी में वृद्धि के बदले आमदनी में जो है सो आपको ह्रास देखने को मिलता था। वृद्धि के बदले, बढ़ोतरी के बदले घटोतरी देखने को मिलती थी। आपकी की आमदनी जो है सो घट जा रही थी, अच्छा नहीं चल रहा था। इस समय में आप अनुभव कर रहे होंगे कि आप अगर किसी उपलब्धि की प्राप्ति को करने की कोशिश कर रहे थे, आपकी इच्छा थी कि कुछ हासिल करें, किसी चीज को अचीव करें, उस जगह पर मैं पहुंचे, तो देवी और सज्जनों आप देखेंगे, क्या देखेंगे आप? आप देखेंगे कि आपकी जो उपलब्धि है, आपकी जो मनोकामना की पूर्ति है, उसमें बाधाएं आ रही हैं, उसमें जो है सो परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। आपको उपलब्धि इतनी आसानी से प्राप्त नहीं हो पा रही है। आपके उपलब्धि में ये एकादश भाव में यहाँ पर बैठा हुआ राहु कुछ न कुछ किसी न किसी कारणवश परेशानी, किसी न किसी कारणवश समस्या आपके सामने में ला दे रहा है, जिसके कारण से आपको जो है सो फायदा नहीं मिल पा रहा है। देवी और सज्जनों, आप ये भी देख रहे हैं कि एक छोटी-छोटी इच्छा क्यों ना हो, आज आपका मन जो है सो एक मूवी देखने का हो गया, आज आपका मन हो गया, आज आप जाने की प्लानिंग कर रहे हैं। आपने ये अनुभव किया होगा 17 मार्च 2022 से और 29 नवंबर 2023 तक ये अनुभव करेंगे कि आपका मन तो हो गया मूवी देखने का, आपके पॉकेट में पैसा भी है, आप जाना भी चाहते हैं, लेकिन किसी ना किसी कारण बस वो समस्या आ गई, रुकावट आ गई, आपकी इच्छा पूर्ति नहीं हो पाई। ये छोटी सी इच्छा की एक एग्जाम्पल दी है हमने। ऐसे बहुत सारी इच्छाएं हैं जो आपके सामने हैं, आप पूरा करना चाहते हैं, आप पूरा कर भी सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन कहते हैं ना कि वो सपोर्ट नहीं मिल पा रहा, वो हो नहीं पा रहा, तो वो आपको इस समय में देखने को मिलेगा। वो इच्छा आपकी पूर्ति जो है इस समय में होती हुई नजर नहीं आ रही है। देवी और सज्जनों, कुंडली के एकादश, क्या कुंडली के एकादश भाव में राहु के बैठने के कारण आपने ऐसा अनुभव किया होगा, 17 मार्च 2022 से और 29 नवंबर 2023 तक अनुभव करेंगे कि आपके जो बड़े भाई बहन हैं, आपके जो सीनियर्स हैं, आपके जो सीनियर अधिकारी हैं, उनसे भी अगर आप किसी प्रकार का कोई लाभ लेना चाह रहे थे, उनसे भी आप किसी प्रकार का कोई फायदा लेना चाह रहे थे, तो वो जो है सो आपको नहीं मिल पा रहा है। वहां से आपको लाभ नहीं मिल पा रहा, वहां से आपको फायदा नहीं मिल पा रहा। अगर जहां पर मैं मिलना है दस रुपये का लाभ, तो वहां पर मैं आपको पाँच रुपये, दो रुपये में संतोष करना पड़ रहा है। स्थिति कुछ इस प्रकार से उत्पन्न हो रही है कि मंजिल तक राहु ये पहुंचने नहीं दे रहा है। देवी और सज्जनों, इतना ही नहीं, कुंडली के एकादश भाव में पहुंचने के कारण, कुंडली के एकादश भाव में बैठने के कारण राहु के आपको सिर्फ बड़े भाई ही नहीं, सीनियर्स ही नहीं, बड़ी बहन भी अगर है और वहां से भी कुछ लाभ लेना चाह रहे थे, तो ये राहु वहां भी बाधा उत्पन्न कर रहा था देवी और सज्जनों। और आपको मैं बता दूं कि राहु की जो पंचम दृष्टि है सो इस भाव से उठेगी और देख लो एक दो तीन चार पाँच, इस भाव पर में तीसरे भाव पर में पड़ेगी। तो क्या-क्या हो रहा होगा पिछले समय में वो सुनिए। पिछले समय में यहाँ से राहु की जो पंचम दृष्टि तीसरे भाव पर पड़ रही है, तो जूनियर्स का जो सपोर्ट चाहिए, जो जूनियर्स से जो फायदा चाहिए, वहां पर में ये राहु सक्सेस नहीं करने दे रहा। जूनियर्स का भी खूब लाभ नहीं मिल पा रहा है, जूनियर से भी बहुत फायदा नहीं हो पा रहा है। देवी और सज्जनों, आप देख रहे हैं कि आपके खुद के पराक्रम में भी ये जो है सो वृद्धि करने के बदले ह्रास करने का प्रयास कर रहा था पिछले कुछ समय में, 18 महीने में। आप देख रहे थे कि आपके धैर्य को कमजोर करने की कोशिश कर रहा था राहु। माता के लिए भी विपरीत समय था, यहाँ तक कि कुछ लोगों के माता की मृत्यु तक हो गई होगी। देवी और सज्जनों, गुप्त शत्रु जो है सो परेशान करने का प्रयास कर रहा था और गले, नाक, कान, श्वसन अंग से संबंधित परेशानी, सर्दी, खांसी, जुकाम, ये सब तो राहु दे ही रहा था। राहु के यहाँ से जो सप्तम दृष्टि है सो कुंडली के पंचम भाव पे है। पंचम भाव पर में सप्तम दृष्टि पड़ने के कारण आपको मैं बता दूं कि संतान का सुख, क्या संतान का सुख जो है सो आपको बहुत ज्यादा इस समय में नहीं मिल पा रहा था। जो लोग माता पिता बनना चाह रहे थे, जो महिलाएं गर्भ धारण करना चाह रही थी, उसको इस समय में गर्भ धारण नहीं हो पा रहा था, गर्भ ठहर नहीं रहा था। जो माता पिता बनना चाह रहे थे, जिनके बच्चे का जन्म हुआ है पिछले 18 महीने में, उनको बड़ी परेशानी के साथ बच्चे का जन्म हुआ होगा। चाहने वाले लोगों की संख्या को ये कम कर रहा था, आपके यश में कमी ला रहा था, पेट से संबंधित परेशानी भी आपको ये राहु जो है सो दे रहा था। और राहु की नवम दृष्टि सप्तम भाव पर में, यहाँ पर में जिसका विवाह होने वाला था उसके विवाह में भी ये विलंब कर रहा था राहु। इसका प्रयास ये हो रहा था किसी प्रकार से आपका विवाह जो है सो इस समय में ना हो, विलंब हो जाए। जिसका विवाह हो चुका था उसको वैवाहिक जीवन में परेशानी, टेंशन, तनाव का योग बना रहा था ये राहु। और देवी और सज्जनों, इतना ही नहीं, इस राहु के कारण, इस राहु के कारण आप ये भी अनुभव कर रहे होंगे कि पिछले कुछ समय में 18 महीने में पेशाब के रास्ते संबंधित, प्रोस्टेट से संबंधित भी कुछ परेशानी का आपको सामना करना पड़ा हो सकता है। तो ये 18 महीने जो पिछले रहे हैं देवी और सज्जनों, इस इस मामले में खराब रहे। लेकिन अब ये 18 महीने किस किस मामले में फायदेमंद रहेंगे उसको समझने का आप प्रयास करो। देवी और सज्जनों, राहु यहाँ से उठ करके अब दसम एकादश भाव से उठ करके ये आ जाएगा दसम भाव में। कहाँ आ जाएगा? तो सबसे पहले जैसे ही राहु एकादश भाव से यहाँ से हट करके दसम भाव में आएगा तो लाभ में वृद्धि होना शुरू हो जाएगा आपको, क्योंकि जो सबसे बड़ी रुकावट लाभ के लिए था राहु, वो 29 नवंबर 2023 को जो है सो यहाँ से हट रहा है। बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि 30 अक्टूबर को ही राहु का राशि परिवर्तन हो रहा है, मगर ये सही नहीं है। तो राहु का जो है सो 29 नवंबर 2023 से यहाँ पर से हट करके कुंडली के दसम भाव में आ जाएगा। और दसम भाव में आते ही क्या करेगा कि एकादश भाव से संबंधित जितनी भी परेशानी थी 29 नवंबर 2023 से लेकर के 29 पाँच 2025 के बीच में उन सबसे संबंधित परेशानी में कमी आ जाएगी, वो समस्याएँ कम हो जाएँगी। जैसे कि सबसे पहला, आय में कमी हो रही थी, लाभ कम मिल रहा था, उसको ये रिमूव करेगा। आय में वृद्धि होना शुरू हो जाएगी, लाभ मिलना शुरू हो जाएगा, आपको उपलब्धि की प्राप्ति होना भी शुरू हो जाएगा राहु के कारण। देवी और सज्जनों, आप देखेंगे कि आपकी इच्छा पूर्ति में जो बार बार बाधा आ रही थी, परेशानी आ रही थी, वो इच्छा की पूर्ति होने लगेगी, आपको उपलब्धि की प्राप्ति होने लगेगी, मनोकामना की पूर्ति होने लगेगी। बड़े भाई बहन सीनियर्स से अगर किसी प्रकार का कोई टेंशन, तनाव, लड़ाई झगड़ा चल रहा था, जो काम नहीं हो पा रहा था, तो इस समय वो काम होने लगेगा। राहु की पंचम दृष्टि पड़ रही थी यहाँ पर मैं देवी और सज्जनों, जैसा कि आपने देखा था, तो तीसरे भाव पर भी पड़ रही थी, तो ये क्या कर रहा था राहु, छोटे भाई बहन जूनियर से लाभ नहीं लेने दे रहा था, वहां पर मैं रुकावट उत्पन्न कर रहा था। तो छोटे भाई बहन जूनियर से अब आपको राहु लाभ भी लेने देगा, वहां से आपको इंटरप्ट करना बंद कर देगा। खुद के पराक्रम में आप अनुभव वृद्धि करेंगे कि आपका पराक्रम जो है सो वृद्धि हो गया है। आपका पेशेंस लेवल, धैर्य को जो राहु बार बार इंटरप्ट कर रहा था, तोड़ने का प्रयास कर रहा था, वो बढ़ने लगेगा। आपके गुप्त शत्रु यानी कि छुपे हुए दुश्मन जो आपको बार बार परेशान कर रहे थे, राहु जब भी उनतीस नवंबर 2023 को यहाँ से हटेगा तो आपको उस मामले में भी अच्छा महसूस होने लगेगा। गले, नाक, कान, श्वसन अंग से संबंधित परेशानी भी राहु जो आपको दे रहा था उस मामले में भी आपको सुधार देखने को मिलेगा। सप्तम दृष्टि राहु की आप जानते हैं कि हमने बताया था अभी अभी कि पंचम भाव पर पड़ेगा, तो पंचम भाव पर जब भी सप्तम दृष्टि पड़ेगा तो क्या करेगा, संतान के सुख में जो बाधा दे रहा था ये राहु अब संतान का सुख भी आपको लेने देगा। आपके विद्या बुद्धि का सही इस्तेमाल जो नहीं होने दे रहा था, पथ भ्रष्ट कर रहा था राहु, आपके मार्ग में बाधा बन रहा था, वो भी आप कर पाएंगे। आपके यश में जो है सो राहु वृद्धि नहीं होने दे रहा था, वो अब हो पाएगा। चाहने वाले लोगों की संख्या भी बढ़ पाएगी। ननियाल से भी जो है आपको लाभ मिल पाएगा। और आपको बता दूं कि नवम दृष्टि जो है सो कुंडली के सप्तम भाव पर में, जिसके कारण से क्या करेगा तो जीवन साथी के साथ जो टेंशन तनाव दे रहा था उसको दूर करेगा। जिसका विवाह नहीं हो रहा था, जिसके विवाह होने में बाधा उत्पन्न कर रहा था, उसका विवाह होगा। काम वासना की पूर्ति होगी। वैवाहिक जीवन आपका जो है सो अच्छा बीतना शुरू हो जाएगा। देवी और सज्जनों, दैनिक रोजगार व्यवसाय के क्षेत्र में भी आपके लिए ये समय बढ़िया रहेगा। गुप्त शत्रु का नाश तो होगा ही। प्राइवेट पार्ट से संबंधित, पेशाब के रास्ते से संबंधित किसी प्रकार की परेशानी दे रहा था उन सबको दूर करेगा। और पार्टनरशिप में जो परेशानी दे रहा था वो भी इस समय में राहु के कारण अब दूर हो जाएगी। तो ये तो राहु जिस जिस मामले में परेशानी दे रहा था उस उस मामले में देना बंद कर देगा। लेकिन कुछ मामले में अब राहु आपको परेशान जरूर करेगा। जैसे कि देख लो आप कि मिथुन कर्क, यहाँ पर मैं मेष राशि में आ गया, ठीक है। तो जैसे ही दसम भाव में राहु उनतीस नवंबर को यहाँ से जो है सो हट करके और यहाँ पर मैं आ गया, कुंडली के दसम भाव में आ गया, तो ये क्या करेगा, तो आप अनुभव करेंगे कि उनतीस नवंबर 2023 के बाद आपको आपके पिताजी के साथ टेंशन तनाव की स्थिति बननी शुरू हो जाएगी। पिता के साथ संबंध बहुत अच्छे नहीं रहेंगे। राहु वगैरह अपना प्रभाव जो है एक आध डेढ़ महीना पहले से ही शुरू कर देता है। तो नवंबर से पहले अक्टूबर वगैरह से ही आपको ये प्रभाव जो है सो देखना शुरू हो जाएगा। सितंबर के आधा के बाद से ही, एक डेढ़ महीना पहले से ही ये प्रभाव देने लगता है। आप ये देखेंगे कि काम धंधा में राहु जो है सो परेशानी ला रहा है, बार बार आपके मार्ग में बाधा उत्पन्न कर रहा है राहु। आपके पद प्रतिष्ठा मान सम्मान में भी आप देखेंगे कि कुछ न कुछ परेशानी करने का अच्छा रिजल्ट किस मामले में दिया वो भी बड़ी ईमानदारी से हमने बता दिया। बुरा रिजल्ट के बारे में लोग कहीं चर्चा नहीं कर रहे हैं, कोई नहीं आपको बता रहा है, लेकिन मैं आपको बता देता हूँ। तो आपके पद प्रतिष्ठा मान सम्मान को भी ये कम करने की कोशिश करेगा, अधिकार की प्राप्ति में बाधा उत्पन्न करने का प्रयास करेगा। राहु की पंचम दृष्टि द्वितीय भाव पर मैं, तो राहु का प्रयास रहेगा किसी न किसी कारण बस इसको परिवार में ही लड़ा करके टेंशन तनाव करवा करके रखूं, इसके वाणी को इतना खराब कर दूं, तीखा कर दूं, कड़वे शब्द का इससे प्रयोग करवाऊं, जिसके कारण से इसका माहौल जो है, परिवार के साथ संबंध जो है उसको ये खराब कर दे। राहु का ये भी प्रयास रहेगा कि आपके पास जो जमा पूंजी है, धन धान्य संपत्ति है, उसको भी किस प्रकार से खर्च कर दिया जाए, उसको भी किस प्रकार से डैमेज कर दिया जाए। राहु की सप्तम दृष्टि जो है सो चौथे भाव पर में है, जिसके कारण से आपका राहु का ये भी प्रयास रहेगा कि आपके माता का भी स्वास्थ्य ठीक ना रहे, माता के साथ संबंध को खराब करना चाहेगा, पिताजी के स्वास्थ्य पर में दावा बोलेगा, माता पिता के स्वास्थ्य में परेशानी तो सबसे पहले हेल्थ वाइज इशू देने का ये प्रयास करेगा इन 18 महीनों में। और दूसरा, जमीन, मकान, गाड़ी, अचल संपत्ति, इन सब के रिगार्डिंग कुछ ना कुछ लाभ, इन सब में से किसी न किसी चीज की प्राप्ति अवश्य करवाएगा, लेकिन टेंशन सब कुछ के मामले में देगा ये। और राहु की नवम दृष्टि छठे भाव पर में है, तो आप देखेंगे कि इन 18 महीनों में दुश्मन भी आपका पीछा नहीं छोड़ेगा। दुश्मन हमेशा चाहेगा किसी प्रकार से इसको अपने दबोच लूं, इसको किसी प्रकार से परेशान करूं, इसको किसी प्रकार से नीचा दिखाऊं। दुश्मन ये प्रयास करेगा देवी और सज्जनों कि आपको चिंता में डाला जाए। रोग भी कुछ परेशान कर सकता है राहु कारण। कर्ज वगैरह लेने का प्रयास ना करें, केस मुकदमा के चक्कर में ना पड़े, पेट से संबंधित परेशानी आपको परेशान कर सकती है। अपयश, कलंक, शोक और दुख जो है सो भी आपको कुछ डैमेज करने का प्रयास कर सकता है, तो उस मामले में भी आपको थोड़ा सा सावधानी तो बरतना पड़ेगा। इन 18 महीनों के लिए राहु के लिए आपके पास में उपाय ये है कि आप क्या करें कि जितना भी शनिवार आए उस दिन कम से कम एक माला ओम रांग राहवे नमः मंत्र का जरूर जाप करें, तभी जाकर के ये राहु जो है आपको परेशान करना कम करेगा, डैमेज करना कम करेगा, नहीं तो बहुत परेशान कर देगा। देवी और सज्जनों, उम्मीद करता हूं कि आप दोनों समझ गए होंगे कि आपको अब किस मामले में अच्छा रिजल्ट मिलेगा और आपको किस मामले में बुरा रिजल्ट मिलेगा। किस मामले में बुरा रिजल्ट मिल रहा था ये भी आप समझ गए होंगे, किस मामले में अच्छा रिजल्ट अब मिलेगा ये भी आप समझ गए होंगे, किस मामले में बुरा रिजल्ट मिल रहा था, किस मामले में बुरा रिजल्ट अब मिलेगा। दोनों चीजें, दोनों पलड़ा को बराबर करके हमने आपके सामने रखा है, ताकि ऐसा ना हो कि आपको खुश करने के चक्कर में मैं अपनी ज्योतिष विद्या से गद्दारी कर लूं। तो देवी और सज्जनों, उम्मीद करता हूं कि आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा, अच्छा लगा होगा। अगर आपको पसंद आया, अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करके इसके बेल आइकन के बटन को दबाएं। एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, thank you so much. जय हिंद, वंदे मातरम। बोलिए राधे राधे।